एक दिन विश्णु जी के पास गय नारज जी पूछा मृत्य लोक में वह कौन है पुनिश लोक भक्त तुम्हारा प्रधान विश्णु जी ने कहा एक सज्जन किसान है प्राणों से प्रियतम उसकी परिक्षा लूँगा हसे विश्णु सुनकर ये कहा कि ले सकते हो नारज जी चल दिये पहुचे भक्त के यहां देखा हल जोतकर आया वह दुपहर को दरवाजे पर पहुचकर रामजी का नाम लिया स्दान भोजन करके फिर चला गया काम पर शाम को आया दरवाजे पर फिर नाम लिया प्राता काल चलते समय एक मधुर नाम इसमरण किया बस केवल तीन बार नारत चक्रा गए किन्तो भगवान को किसान ही याद आया है गए विश्णु लोग बोले भगवान से देखा किसान को दिन भर में तीन बार नाम उसने लिया है बोले विश्णु नारत जी आवश्यक दूसरा एक काम आया है तुम्हें छोड़ कर कोई और कोई नहीं कर सकता साधारन विशे ये बात को विवाद होगा तब तक ये आवश्यक कारे पूरा कीजिए तेल पूर पात्र ये लेकर प्रदिक्षणा कर आये भूमंडल की ध्यान रहे सव इशेश एक भून पी इससे तेल ना गिरने पाए लेकर चले नारत जी आग्या पर घृत लक्ष एक भून तेल उस पात्र से गिरे नहीं योगी राच जल्द ही विश्व परियतन करके लोटे बैखुंट को तेल एक बून भी उस पात्र से गिरा नहीं उल्लास मन में भरा था ये सोच कर तेल का रहस से एक अवगत होगा नया नारत को देखकर विश्व भगवान ने बठाया इसने से कहा ये उत्तर तुम्हारा यहीं आ गया बतलाओ पात्र लेकर जाते समय कितनी बार नाम इश्ट का लिया एक बार भी नहीं शंकित हिदय से कहा नारत ने विश्व से काम तुम्हारा ही था ध्यान उसी में लगा रहा नाम फिर क्या लेता और विश्व ने कहा नारत उस किसान का भी काम मेरा दिया हुआ है उत्तर दायत्व कई लादे हैं एक साथ सबको निभाता और काम करता हुआ नाम भी वो लेता है इसी से है प्रेत्म नारत लच्चित हुए, कहा यह सत्ते है